हेलो एवरीवन, तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यार जितने भी यूपीटीयू के बच्चे हैं उन्होंने कहा था कि यार ABES कॉलेज का रिव्यू कीजिए, क्योंकि लगभग हम पांच कॉलेजेस को कवर कर चुके हैं प्राइवेट। अगर आपने नहीं देखा है तो यूपीटीयू के जाकर के प्लेलिस्ट देखो, पांचों कॉलेज जेएसएस नोएडा, एकेजीसी, गलगोटिया, जीएल बजाज, ठीक है, काइट गाजियाबाद, ये पांचों कॉलेज को हम कवर कर चुके हैं। अब जाकर एक कॉलेज का नंबर आ गया ABES, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी, बहुत ज्यादा डिमांड थी यार इस कॉलेज की। चलो इस कॉलेज को भी रिव्यू करते हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। और हाँ, इस वीडियो में इसकी हर एक चीज के बारे में बात करेंगे, जैसा कि हर वीडियो में करते हैं। अगर आप हमारी रिव्यूज देख रहे होगे तो कट ऑफ्स का डिस्कशन करेंगे, ठीक है, साथ ही में इसके प्लेसमेंट्स को देखेंगे, साथ ही में हॉस्टल फीस, क्या फीस लगेगी, वो सारी चीज इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखना। और बस यही एक गुजारिश रहती है हर एक वीडियो में, बार बार बोलना अच्छा भी नहीं लगता कि यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लेकिन क्या कहूँ आप लोग कर ही नहीं रहे। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ठीक है। स्टार्ट करें तो यार ये कॉलेज स्टैब्लिश हुआ था हमारा 2000 में, ठीक है, 22 साल हो गए हैं इस कॉलेज को, ठीक है। हम ABESIT की बात नहीं कर रहे, वो अलग कॉलेज है, इसके सामने ही है वो कॉलेज। अभी मेनली बात करें ABES Ghaziabad, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ABES और ABESIT दोनों अलग अलग हैं, ठीक है ना। ये कैंपस हमारा लगभग 17 एकड़्स के अंदर बन रखा है, तो ना ही ज़्यादा बड़ा ना ही ज़्यादा छोटा, एक डिसेंट सा कैंपस है। ये कॉलेज एक प्राइवेट कॉलेज होने वाला है और गाजियाबाद के अंदर होने वाला है, तो that's a decent location because इस लोकेशन पे बहुत कॉलेजेस हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज चले तो that is यार इस कॉलेज का एडमिशन प्रोसेस कैसे होगा, किसी को नहीं पता तो ये हमारा लेता है यार जेईई मेंस की रैंक पे, जैसा कि मैं अभी आपको कट ऑफ डिस्कस करूंगा, ठीक है, जेईई मेंस की रैंक पे ही होगा। एंड देखो इसमें आपको काउंसलिंग के लिए UPTU काउंसलिंग के थ्रू जाना पड़ता है, UPTU काउंसलिंग के थ्रू गुजरना पड़ता है। यही कॉलेज नहीं, इसके अलावा बहुत सारे कॉलेजेस हैं, ठीक, टॉप थ्री गवर्नमेंट कॉलेजेस हो गए, फिर राजकीय कॉलेजेस भी हैं, फिर ये कॉलेजेस भी हैं, ठीक है। तो आपको अगर किसी भी कॉलेज में यूपी के अंदर अगर लेना है तो आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होगा यार आप लोगों के लिए चॉइस फिलिंग। चॉइस फिलिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमने हर वीडियो में आपको एक चीज़ बताई है, ठीक है, तो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो हमारे साथ ऑलरेडी ज्वाइंट हो चुके हैं, ठीक है। हमने प्राइस यार काउंसलिंग सपोर्ट निकाल रखा है, जिसके अंदर आपकी चॉइस फिलिंग का जिम्मा हम लोग ले रहे हैं, because we have the experience है तीन से चार साल का। तो इसलिए यार हम लोग आपके पूरी अच्छे से करा देंगे, क्योंकि आपके पास जो एक्सपीरियंस है उससे ऑब्वियसली हमारे पास ज़्यादा होगा। और आप नहीं चाहते कि यार जिसके लिए इतना ज़्यादा सोच रहे हैं कि यार कोई इंजीनियरिंग कॉलेज अच्छा सा मिले, तो आप नहीं चाहते कि यार बेकार सा मिल जाए, ठीक है। तो अच्छा चाहिए, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। ऑलरेडी यार 230 से ज़्यादा स्टूडेंट ज्वाइन हो चुके हैं, 250 का लगभग सोचो आज कंप्लीट हो जाएंगे अप्रॉक्सीमेटली बात करूं तो। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, बाद में प्राइजेस इसके बढ़ जाएंगे। तो जितनों ने अभी तक भी नहीं किया तो सोचो मत, ज्वाइन कर लो, ठीक है। नेक्स्ट चीज चले तो यार इस कॉलेज की फीस के ऊपर आ जाते हैं कि इस कॉलेज में जाएंगे तो कितनी फीस लग जाएगी। टोटल यार एक लाख पैंतालीस हजार रुपये आपकी टोटल फीस पड़ेगी, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे आपको एफ डब्ल्यू सीट मिल जाती है, ठीक है, फी वेवर वाली सीट, तो आपको बीस से तीस हजार में ही काम चल जाएगा। एफ डब्ल्यू सीट किन्हें मिलती है? जिनकी अच्छी रैंक होती है और जिनका इनकम सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। अभी बात करेंगे कि कितनी रैंक पे मिलता है एफ डब्ल्यू सीट, वो चीज़ डिस्कशन करेंगे। इस कॉलेज के आ जाते हैं हॉस्टल में, क्या इस कॉलेज में हॉस्टल्स हमें मिलते हैं? तो यस, इस कॉलेज के अंदर भी हॉस्टल है, बट यहाँ पे बस फोर सीटर वाला मिलेगा, ठीक है। बॉयज़ के लिए फोर सीटर है, एसी नॉन एसी दोनों है। तो अगर आप एसी वाला लेते हो तो एक लाख उन्नीस हज़ार रुपये आपका पड़ जाएगा सालाना पर ईयर का। ये सारा पर ईयर का है, ठीक है, पर ईयर, और ये भी पर ईयर एक लाख पैंतालीस हज़ार पर ईयर का है, ये टोटल फीस मत सोच लेना, ओके। तो देखो यार आपको पर ईयर का एक लाख उन्नीस हजार। अगर आप नॉन एसी लेते हो चार जो सीटर, चार सीटर का मतलब है कि एक रूम में कितने बच्चे रहेंगे, तो चार सीटर लेते हो तो एक लाख तीन हजार में पड़ जाएगा। तो थोड़ा सा कॉस्टली है यहाँ पे, तो अगर मैं बोलूँ तो इसके कंपैरिजन में अगर पीजी लेते हो तो इससे सस्ता पड़ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें गर्ल्स के लिए, तो गर्ल्स के लिए क्या है कि अगर आप लोग टू सीटर लेते हो, ठीक है, टू सीटर वाला लोगे, टू सीटर ही अवेलेबल भी है, तो एसी एक लाख पैंतीस हजार, one lakh thirty five thousand. Girls के लिए तो थोड़ा ज्यादा ही महंगा है, ठीक है। नॉन एसी की बात की जाए तो यार नॉन एसी one lakh twelve thousand में मिल जाएगा गर्ल्स को। तो देख सकते हो यार किस तरीके से आपसे पैसा लिया जा रहा है, आपको अफोर्डेबल लगता है या जो भी लगता है आप लोग देख सकते हो। अब इस कॉलेज के आ जाते हैं कट ऑफ के ऊपर कि यार कितने तक इस कॉलेज में एडमिशंस मिल जाएगा, ठीक है। पहले उससे पहले हम सारी ब्रांचेस डिस्कस कर लेते हैं कि इस कॉलेज के अंदर कौन सी हमें ब्रांचेस देखने को मिलती है। तो कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग देखने को मिल जाएगा, ओनली कंप्यूटर साइंस देखने को मिल जाएगा, computer science and engineering with specialization in artificial intelligence and machine learning, ठीक है। और उसके बाद computer science with data science देखने को मिल जाएगा, आईटी ब्रांच, ईसीई ब्रांच और ट्रिपल ई ब्रांच। तो इन्होंने सारी मस्त ब्रांचेस रख रखी हैं। ईसीई तक तो यार बताऊंगा अभी क्या चीज, ठीक है। अगर मैंने जो कट ऑफ लिखी है सारी जनरल की कट ऑफ है, ठीक है, सारी जनरल की कट ऑफ है। जो फर्स्ट लिखी है मैंने वो ऑल इंडिया कोटा है, ठीक है ना, ये ऑल इंडिया कोटा है, फिर ये होम स्टेट है और फिर ये एफ डब्ल्यू सीट के लिए है, ठीक है। ऑल इंडिया वाले बच्चे वही हैं जो यार जिनका ना डोमिसाइल है ट्वेल्थ का और ना ही वो ट्वेल्थ पास किए हैं यूपी से, तो वो सारे ऑल इंडिया वाले हैं। ऑल इंडिया में सी एस सी अस्सी हज़ार, सी एस एक लाख छियानवे, one lakh ninety six, C S C A N M L एक लाख पैंतालीस, डी एस के साथ स्पेशलाइजेशन दो लाख सत्ताईस, I T दो लाख पे, ठीक है। और ई सी सबको जितनों ने भी भरा है सबको इस कॉलेज में ईसी मिल जाएगा, ठीक है। ट्रिपल ई में तो जाने का कोई मतलब ही नहीं है अनलेस अनटिल कि आपको इलेक्ट्रिकल में ज़्यादा मजा आता हो, ठीक है। अगर मैं बात करूँ होम स्टेट वालों की तो one lakh thirty one thousand तक कोर सी एस सी, उसके बाद सी एस जो है वो two lakh seventy eight and A I N M L जो है दो लाख अस्सी, डी एस के साथ तीन लाख सिक्सटी नाइन, ठीक है। और इसके बाद जो I T है three lakh seventy seven thousand. तो देख लो यार तीन चार लाख, चार लाख रैंक तक भी है ना मिल जाएगा इस कॉलेज में कंप्यूटर साइंस और ब्रांचेस जो है सी एस I T की ब्रांचेस, ठीक है। एफ डब्ल्यू सीट का जो मैंने कहा था आपको फी वेवर वाली सीट जिसमें बीस तीस हजार सालाना का दे करके आप लोग पढ़ सकते हो, तो ठीक है। तो उसमें कितना पड़ जाएगा आपको, सी एस सी कोर लेना है तो एटी वन थाउजेंड तक में अप्रॉक्सीमेटली देखने को मिल जाएगा आपको एफ डब्ल्यू सीट, ठीक है। एंड अगर बात करूं I T branch तो I T branch यार एक लाख एक हजार तक देखने को मिल जाएगा। इन दोनों में ही यहाँ पे एफ डब्ल्यू सीट है, ठीक है। तो I hope so कि ये चीज क्लियर होगी होगी। इस कॉलेज की थोड़ा सा फैसिलिटीज बात करते हैं, फिर प्लेसमेंट्स पे भी आ जाएंगे।
फैसिलिटीज की अगर बात करूं तो यार इस कॉलेज के अंदर ऑडिटोरियम है, ठीक है, बहुत अच्छा सा ऑडिटोरियम है, बहुत ज्यादा बच्चे हैं और बहुत ही शानदार देखने में है, ठीक है। उसके साथ ही कैंटीन प्रोवाइडेड है, स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज हैं, फुटबॉल, वॉलीबॉल, टेबल टेनिस, जो भी बेसिक सारे गेम्स है आप लोग क्रिकेट वगैरह सब खेल सकते हो, उसमें कोई भी इशू नहीं देखने को मिलने वाला है। बस एक ही चीज़ है इस कॉलेज में किया, ड्रेस कोड है इस कॉलेज में, आपको ड्रेसेस मिलेंगे इस कॉलेज के, उसका भी अलग से नाइन टू टेन थाउजेंड के अप्रॉक्सीमेटली आपको कैश में देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वाली चीज हो गई। अब लास्ट चीज आती है इस कॉलेज का प्लेसमेंट। तो प्लेसमेंट की अगर हम लोग बात करें तो यार प्लेसमेंट्स आर वेरी गुड, ठीक है। अगर पर्सपेक्टिव देखें कि अगर आप आईटी तक लेते हो, इसी भी अच्छी ब्रांच है, क्योंकि यहाँ सारी अच्छी ब्रांच है। जो हाईएस्ट प्लेसमेंट है वो यार अभी लेटेस्ट है 47 लाख का यहाँ जा रखा है, तो बहुत ही मस्त गया है, बहुत ही डिसेंट गया है। अगर आप लेते हो तो आपके पास अपॉर्चुनिटीज होंगी, ठीक है, आराम से आप 10 से 15 लाख तक उठा सकते हो अगर आप खुद के अंदर मेहनत करो। मैंने आपको इससे पहले रिव्यूज में भी ये चीज़ क्लियर कर दी है कि यूपीटीयू के प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर अगर आप आ रहे हो, इसका मतलब आपको खुद की भी मेहनत लगानी पड़ेगी। अगर आप ये सोच के आते हो कि बस ऐसे ही एडमिशन मिल जाएगा तो मतलब ऐसे ही हो जाएगा मेरा, तो ऐसा नहीं है, आपको खुद की मेहनत लगानी पड़ेगी। अगर मैं हाईएस्ट बताया मैंने 47, तो उस बच्चे ने मेहनत करी देन जाकर के है, ठीक है। इस कॉलेज के अंदर एवरेज प्लेसमेंट की बात करूं, एवरेज कितना मिलता है तो साढ़े चार से पांच लाख का एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, यानी कि इस कॉलेज में जाओगे तो पांच लाख के अप्रॉक्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ठीक ठाक सा है, ठीक है, बहुत ही मस्त भी नहीं है, बहुत ही घटिया भी नहीं है, एक एवरेज सा डिसेंट सा प्लेसमेंट्स भी है। इस कॉलेज का अगर हम लोग बात करें तो यार जो अमेजॉन जैसी बड़ी कंपनीज, मैंने बोला ना अपॉर्चुनिटी कॉलेज दे रहा है, मतलब आपको ये है कि अगर आपके अंदर स्किल होगा तो आप 20 लाख 30 लाख का भी उठा सकते हो। ऐसा नहीं है कि कुछ कॉलेज में जाओगे तो वहां अमेजॉन वाली कंपनी आती ही नहीं है। एडोबी इतनी बड़ी कंपनी है, ये आती ही नहीं है, तो यहाँ आ तो रही है, आ रही है, इसका मतलब क्या है, आपको ऑब्वियसली अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, ठीक है। तो आई होप सो कि इस कॉलेज की हर एक चीज, हर एक पॉइंट ऑफ व्यू को कवर कर दिया गया है। कुछ भी डाउट्स बचता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, हम लोग कोशिश करेंगे कमेंट में जवाब दे दें। और आपने कुछ और रिव्यूज नहीं देखे हैं तो देख लो, और किसी और कॉलेज का रिव्यू चाहिए तो कमेंट सेक्शन में जाकर के पूछो, हम लोग यार नेक्स्ट रिव्यू लेकर के आ जाएंगे। और हाँ यार, ध्यान से काउंसलिंग सपोर्ट बाय कर लेना जितने बच्चों को बाय करना है, क्योंकि प्राइस बढ़ जाएगा, फिर आप लोग सोचोगे कि मैंने काश पहले ले लिया होता, क्योंकि बच्चों को नीड तो है लेकिन वो सोच रहे हैं लूं ना लूं, इस कंफ्यूजन में है, तो सोचने का वक्त नहीं है, जाके बाय करो, ठीक है। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।